और ने आपके लिए इतनी ठंड में इतनी दूर सी आये हो तो परमिश्वर काम करेगा आपकी लाइफ में, सुनो, दाओद, बहले ही ठंड में रोलन जाता है, आपको सुनना है ध्यान से, दाओद ने अपनी लाइफ के अंदर परमिश्वर के साथ इमानदारी रखी, लेकिन जितनी बार वो इमानदारी करता था जितने लोगों का भला करता था वोई लोग उसके खिलाब खड़े हो जाते थे उसका अनादर करते थे लेकिन वो परमिश्वर का एक अभिशिक दास था और परमिश्वर पर भरोसा रखता था कि प्रभू तुम मेरी जिंदगी में काम करेगा और मुझे आश्री बात देगा बोला हालेलोया लेकिन उस समय में दाउद ने भलाई किया लेकिन उसको घर छोड़ना पड़ा और उसके बाद घर छोड़ने के बाद तो उसके एक स्थान पर गया जंगल में जिस व्यक्ति ने उसको जगह दी थी रहने के लिए उसके लोगों को और समय में उसने कहा कि मेरी हेल्प करने के लिए चलो वो उनकी हेल्प करने के लिए गया और जब वापिस आकर देगा उसके शत्रों से जब बदला ने के लिए लिए गया तो शी समय क्या हुआ कि उस दाउद के शत्रवों ने आकर उसके घर को राक बना दिया आग लगा दिया उसकी प्रोवर सारी चीज़ों को उठा कर ले गया उसकी भेड़ बक्रिया एक एक चीज सोना चांदी सब डिस्ट्रॉई कर दिया शाताम ने Tem कर दिया उसके परीवार चांदी जतने लोग हो पर थे सब की उरतों को उठा कर ले गे सब बच्छों को उठा कर ले गे और सी समय दाउद आकर बड़ा निराश हो गया और सी समय वह को खो सकता था परमिशर को कह सकता था लेकिन इतनी देरे में क्या हुआ कि जो सैनिक थे, जो उसके साथ रहते थे, बड़ी-बड़ी बाते करते थे, उनके जब उन्होंने अपने बच्चों को देखा, घर पे गया अपने ही, उनके समान चोरी होगे, चलेगे, सब कुछ डिस्ट्रॉई हो गया, सब कुछ खतम हो गया, उन लोगों को इतना गुसा और उन्होंने पस्तर उठा लिए, और उन्होंने ने कहा, करें कि आज हम दाओद को मार डालेंगे, और दाओद का हिर्दे अंदर से भर गया, और चीज़ समय, दाओद कहना लगा परमिश्र, मैंने तो इन लोगों का भला किया अस तक, यहीं लोग मेरे उपर, मेरी मारने के लिए खड़े हो, यहां पर दाओद जो है, करा है, निराश हो गया, अनादर, करा हो अपने देखकर, उस समय में हो सकता था, कि दाओद अपनी लंबी चोड़ी लिस्ट बना सकता था, कि दाओद कह सकता था, कि परमिश्र, मात्य पर हात मार के, करा बैठ सकता था, और कह सकता था परमिश्वार, मेरा सोना भी चला गया, मेरा चांदी भी चला गया, मेरा पैसा भी चला गया, मेरा जेवराद भी चले गया, मेरे बच्छे भी चले गया, मेरा परिवार भी चला गया, दाउद भी मत्य पर हाथ मार सकता था, आज हो सकता है जब किसी का नुकसा में वो क्या करेगा एक लंबी चोड़ी लिस्ट बनाएगा परमिश्वर के सामने लेकिं दूसरा चुना उसने क्या चुना उसने इसको नहीं चुना उसने परमिश्वर के सामने कुड़कुड़ाने को नहीं चुना बुड़कुड़ाने को नहीं चुना हो सकता था वो परमि के लिए एक एक रुपया जोड़ा मैंने परमेशुर तेरी मही मा किया है लेकिन पॉवी तरह तमाज तेरे ही लोग तेरे लोग मेरे लोग करा मेरा अनादर कर रहे हैं मेरे इसदार मेरे परिवार ये सैनिक जिन लिए मैंने रोटियां कराए के इनकी मदद किया, कराए इनके सैनी को इनको दुस्वनों से चड़ाया, यही ज्राहिल के लोग आज मेरा आप मान कर रहे हैं, मेरे खिलाफ खड़े होगे हैं, और उसी समय तूटकर वो अपनी लंबी चोड़ी लिस्ट परमिशर को दे सकता थ कि मेरी पत्नी को उठा कर लेगे, मेरे बच्चे को उठा कर लेगे, मेरा घर तोड़ दिया, मेरी कार तोड़ दी, मेरी गाड़ी तोड़ दी, बैल गाड़ी तोड़ दी, मेरा सोना चला गया, चांदी चला गया, यह वो यह वो लंबी चोड़ी लिस्ट उनकी पास थी, ल करें कि शेर फानु से सघड़ाया मैं तिना थन्यवात करता हूं परमिश्वर तो ने गोलियत को हराया कर दो मुझे जिए दिलाया करो कि मैं तो आज पहीतरात्मा तिना थन्यवाद करता हूं परमिश्वर ऐसे व्यक्ति की ओर लेखग राथ हो और उसने इंप लंber छौडी तर अब मैं क्या करूँ? परमिशर ने का जा बेटे, करा, जिन्णों ने तिरा घर डिस्ट्रोई की है, जिन्णों ने तिरा सब कुछ ले लि ωिए, करा, मैं तुझे सब कुछ वापिस लटाँगा, जा उनका पीछा कर, और मारकर ले करा, मैं तुझे जिताउंगा इस वर्स के अंदर इस मसी के नम में और उसी समय वो गया और उसने जाकर जब यूद किया उसके साथ और उसी समय करा कि सब कुछ वापिस ले आया सब कुछ जो उसके साथ गए आपको बता रहा हूं उसके साथ क्या हुआ अगर उसकी दस भेड़ बकरियां ले गए तो वहां से वो बीस भेड़ बकरियां वापिस लाया अगर उसका सोना चांदी चला गया तो कह रहा कि वो जादा डबल सोना चांदी लेकर आया हर चीक डबल हो गई और पवितरात्मन ने उसको आशी दिया मैं फिर उन लोगों से बात कर रहा हूँ कि अगर हो सकता आपकी लाइफ में कोई प्रावलम ऐसी आगी हो और आप करा निराश हो आप टेंशर में हो आप बीमारी आप समस्या में हो लेकिन शैतान ने आपके पर एक हमले की बजारे एक परस्तिती एंजब खराब होती है दूसरी परस्तिती आजती है लेकिन उस समय में लोग मत्थे पर हात मारते है जब नुक्सान हो जाता है जब प्रावलम कोई आ जाती एफ तो असी समय परमेश्वर के सामने कुड़कुड़ा कर बड़ बड़ बड़कर लंबी चोड़ी लिस्ट बना देते हैं परमेश्वर के सामने लेकिन उस समय में दाउद ने करा कि भरोसा रखा परमेश्वर पर धीरज रखा और उसने का परमेश्वर करा कि मैं तेना धन्यवाद करता हू कि तू सामर्थी परमिश्वर है कि मैं करा हूँ धन्यवाद देने वाले लोगों के लिए परमिश्वर करें कि रिस्टोर का साल होगा यह रिस्टोर का साल होगा तुमारा खड़े होने का स्टाल होगा तुमारा पितनस खड़ा होगा दुमारा आपकी शेरपना बनाई जाएगी आपका घर बनाया जाएगा जो आपने 2030 में खो दिया है चर्च यह भविशेवानी आपके लिए 2024 में आप फिर से पाएंगे इस मसी के नाम में जो कंपनी आपकी वरवाद होगी है फिर से बनेगी जो बच्चा डिस्ट्रोई हो गया है मैं करा आपको मैं फिर करा हूँ परमेश्वर का आत्मा करा फिर से परमेश्वर रिस्टोर करेगा याद रखना स्टोर भर जाएगा आपका इतनी आशीश्या हैंगी स्टोर भर जाएगा आपका परमिश्वर कभी भी एक तरफ से काम नहीं करता है जब परमिश्वर काम करता है तो चारों दिशाओं से उसको ब्लेस करता है शमसी के नम में आपका घर भी ब्लेस होगा बिसनस ही ब्लेस होगा अपकी हड़ियां भी ब्लेस होगी पत्नी भी ब्लेस होगी बच्टे भी ब्लेस होंगे क्योंकि ये परमिश्वर का स्टाइल है और परमिश्वर ने केवल दाउद को नहीं उसके सांथवानों को भी अमीर कर दिया उस दिन हालिलुया और उस दिन वो दाउद की तारीफ करने लगे हालिलुया पर मिश्वर ने का जा करिया नो के बारह में क्या लिखा फिर चे पढ़ें हे आशाधरे वे बंदियों गड़ की और फिरो मैं आज ही बताता हूं कि मैं तुमको बदले में दुना सुख दूँगा सारे बुला हालेलुया कराएं कि आज ही फिरो कराएं इसका मतलब शैतान ने आपके दिमाग में गड़ बनाया है कि नहीं शैतान ने आपके विचारों में गड़ बनाया है आपके प्रोसियों ने आपके दिमाग में गड़ बनाया है कि नहीं तेरी जिंदगी में तेरी लाइफ में कुछ नहीं हो सकता लेकिन परमिश्र कात्मा करा है करा है कि अगर तुम फिरो आज करा है मैं उन शेतान के गड़ को तोड़ दूँगा इसमसी के नामे गड़ को तोड़ने वाले बनना आपको आज करदे के गड़ को बीमारी के गड़ को समस्च है कि गड़ को तोड़ने वाले वनना है लेकिन परमेशुर उनके गड़ को तोड़ता है कराएं जो कराएं इस बात को समस्च है फिर से पड़िस में का लिखा ए आशा धरे हैं वे बंदियो लाली हाँ गड़ की और फिरो मैं आज ही नहीं बताता हूँ कि मैं तुमको बदले में दुगना सुख धूंगा हालेलोया कराएं कि मैं तुमें बदले में दुगना सुख धूंगा इसका मतलब अगर आपकी नाम दराई कोई कर रहा है हो सकता आपकी मां कह रही हो USACI-O अपने बेटे को बोल रही हो तुने क्या किया अब तक तुरा बिजनस का है अज हो सकता है कि बाप कह रहा हूँ कि तुने इतना पैसा खर्च कराया मेरा लेकिन तुरा बिजनस तुने मेरा पैसा उड़ा दिया आपके नाम दराई हो रही हो हो सकता है कि आपके घर में परिवार में लेकिन परमिश्यर का आत्मा करा हो सकता है आपने कोई बड़े बड़े अच्छे अच्छे काम किया हो और सबकी मदद किया हो लेकिन आपको अनाधर पर अनाधर मिल रहा हो एक भी गवाईना बन रही हो लेकिन परमिश्यर का आत्मा करा है इस वर्ष करा कि चिंता ना करना जो लोग अपने आपको संभाल कर रखेंगे प्रभू में बना कर रखेंगे पाप को पाप से करा अपने आपको रोके रखेंगे करा अपने मूँ को पाप की बातों से रोक कर रखेंगे याद रखना परमिश्र करा ये साल मैं तुम्हें दुगने सुख दूंगा इश्रमसी के नाम में ये साल करांदिया है तुफान आए बिमारी आए खर्च आए लेकिन करा मसी लोगो तुम्हें मैं दुगने सुख के साथ भेजूंगा इश्रमसी के नाम में दुगना सुख दूगा जकरिया ने भविशे बाणी किया करा अगर अनादर हो रहा है करा लेकिन आदर भी होगा याद रखना अगर बारिश आती है तो करा के बारिश हट भी जाती है दुख आता है तो सुख भी आता है अगर सुख आएगा तो याद रखना बड़ोतरी भी आएगी श्रमसी के नाम में उसने का जकरिया बहुषक्ता ने कि मैं तुम्हें दुगना सुख दिलाऊंगा हालिलुया आज जितने मेरे लोग यहां पर बैठे हैं वो दुगने सुख को लेकर जाएंगे श्रमसी के नाम में जितने लोगों ने नहीं देखें सुख आज से वो देखेंगे आमीन बोलने वाले ताड़ी बजा कर सुख देखो गए आज क्या मेरे परभू के लिए ठंड में ताड़ी बजा सकते हैं बजा सकते हैं आज बो आलिलुया हालेलुया मैं चाहरव के परमीश्वर काम करता है अगर आज सुख किसको मिलेगा इए हमम सुख देखना 400 हाथ uठा के बता हो सब देखने हैं कितने लोंग दुख देखना जाते है हमठो ये दुख एक ऐसी चीज है जो देखना नहीं चाहता कोई बला हाले लो या कोई तो होगा टोपी वाली कोई तो होगी कोई भी नहीं है एक भी नहीं है यहां पर ऐसा है कि जो दुख देखना चाहता हूं कितने लोग चाहते हैं कि उसको बुखार आजाए कल एक भी नहीं है सब को मतलब अच्छा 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 सब कुछ अच्छा चाहिए लेकिन मसी जूठा गोस्पल नहीं बाढ़ता याद रखना जिसके जीवन में दुख नहीं आता हूं कि और से प्लैनिंग करा के मेरी लाइफ में ऐसा हुआ कि मैं जब हार्याने में सेमा शुरू किया आज बहुत सारे लोग बोलते हैं के परमिश्वर मैंने इतनी बार मेरा अनादर हो गया, इतनी बार मेरा घर में मेरा सम्मान नहीं है, मेरी सांस मेरा सम्मान नहीं करती, मेरा पती मेरा आदर नहीं करता मैं करा हूं आप किस आदर को ढूंड रहे है परमिश्वर का आत्मा आपका आदर करना चाहता है परमिश्वर का आत्मा कहता है जब मैं उतरता हूं स्वर्ग से, करा है बन्दा नहीं, पुरी दुनिया तुम्हारा सम्मान करेगी, आदर करेगी इश्मसी के नम में लेकिन बहुत लोग अपने आदर को ढूंडते हैं, लेकिन उनको आदर कभी नहीं मिलता है जो लोग परमिश्वर के सामने कुड़कुडाते, बुड़कुडाते हैं और बार बार परमिश्वर को कहते हैं, परमिश्वर क्या मिला मुझे, क्या मिला मुझे तब इतना आत्मा के सामने जितनी बार आप दोश लगाएंगे, परमिश्वर उसको आदर सम्मान नहीं दिलाएगा जितनी बार आप दुख में मुसीबतों में परमिशर का धन्यवाद करेंगे उतना परमिशर आपको आदर दिलाएगा इस सब्सक्राइगा इस सब्सक्त अतना समान दिलाएगा इस मश्मसी के नाम में करा, आपके आपके पास लंबी चोडी लिस्ट है, लेडिस के पास लंबी चोडी लिस्ट है, अगर मैं किसी लेडिस को कह timeline, कहां छाटी सिस्टर अपनी problem मता दो तो वैसे तो में ज्यादा थर कहता नहीं, कहता हम लेक्षा मिन की लेकिन परमेश्वर का आत्मा करा है कि जब आप दूसरी लिस्ट तियार करते हैं माथे पर हाथ मारने की बजाए आप परमेश्वर को सामने लिस्ट बनाते हैं कि पास्टर जी परमेश्वर ने मेरे जीवन में वो चमतकार किया था आज दुखा गया तो क्या हो गया एक द उसको problem हो गई लेकिन उसकी पत्नी आई और कहने लगी छोड़ दे इस परमेश्वर को क्या मिला तुझे लेकिन उसने कहा करा बेशक अभी मुझे सूख नी मिला लेकिन एक दिन करा कि मुझे सूख मिलेगा उसने कहा क्या दिया परमिश्वर ने दुख पर दुख दुख पर दुख उसने अपनी पत्नी को कहा अयूब ने कहता है कि जिस हाथ से परमिश्वर सुख देता है कि हम दुख ना ले कहता है कि अगर आज उसने दुख दिये तो कल वो बढ़ोंतरी का साल भी आएगा इसमसी के नम में करा बढ़ कर भी सुख आएगा वावी तरह अत्मा काम करता अपने लोगों की जिंदगियों में मेरी लाइफ में मैंने मैंने मैंनत किया जगे जगे गया मैंने मैंनत किया हारयाने में मैंने सेवा कई शुरू किया चार लोग थे मेरे पास और जब मैंने चार लोगों में सेवा शुरू किया तो असी समय एक कादमी के पास बच्चा नहीं था 18 साल से और मैंने उसको का भाई साब मैं आपके लिए दुआ करूँगा और मैं दुआ पर दुआ दुआ पर दुआ उसके घर बैठ कर दुआ पर दुआ घंटा घंटा दुआ करता था उसके घर पर पूरे में वो मुझे अपने घर पर रोटी वी में खिलाता था मैं सुबह शाम क्योंकि बस उसने एक बात कह दी थी मुझे उसने कहा था अगर मुझे बच्चा हो गया तो कह रहा कि मैं आपको चर्च बना के दूँगा तो आपको बताईए फिर फिर तो अच्छी दूआ करनी बढ़ती है तो मैंने उसके लिए दूआ करना स्टार्ट कर दिया उसके घर पर जाता स्वेरे मैंने का कमरा दे दे मैं तेरे कमरे में बैठ कर दूआ करूँगा सुबह शाम दूआ पर दूआ दूआ पर दूआ दूआ बद दूआ नहीं दे रहा हूँ दूआ कर रहा हूँ दूआ पर दूआ दूआ पर दूआ प्राथना पर प्राथना उसको आसीस बेराओं परमेशन, इसको ब्लेस कर जल्दी, ब्लेस कर और सी समय, थोड़े दिनों के बाद, क्या हुआ उसकी पतनी प्रेगनेंट हो गई प्रेगनेंट हो गई और मैं सपने देखने लगा मैंने का महल बन गया अपना चैर्च बन गया, मेरे खुदा का घर बन गया मैं बड़ा खुश था, लेकिन थोड़े दिन के बाद, जब मैं उसको बेटा हो गया जब मैं उसके घर गया, मैंने का बेटा भी हो गया आपको मैंने का अब थो और वो मेरे बिगड़ गया उसने का अरे हम हर्याने के लोग हैं हम जमीन नहीं बेचते हैं जमीन बेचना मा बेचने के बराबर होती है मैंने का बेचने को कोन कह रहा दान कर दे कह रहा नहीं और मेरे उपर लांचन लगा दिये लालची का मुझे और मेरी बेचती की इसने मैंने का परमिश्वर तेरा धन्यवाद हो मैं घर गया कमरे में गया मैंने प्राथना किया दूआ किया मैंने मैंने का परमिश्वर समझ में नहीं आया ये क्या चक्कर है लेकिन परमिश्वर तेरा धन्यवाद हो कोई बड़ोतरी होगी मेरी बहुत बड़ी बड़ोतरी होगी शुमसी के नाम में उस व्यक्ति ने मुझे निकम्मा समझकर लालच करके लालची की का और करके चाथ इदर उदर की बाते करकर छोड़ दिया उसने मुझे मैं मां से जिरक्तपुरा गया जब मैं चंडीगर के पांस आया जिरक्तपुर में तो उस समय में हमने बड़ी मेनद किया किसी को परलाईज ठीक हो गया कोई अंधा ठीक हो गया किसी को बच्चा हो गया मशूर हो गया हमें और उसी समय बहुत सारे लोग मेरे पांस आने लगे और हमने का बहुत सारे लोग आगे हैं, अब हम इकठे करके पैसे चर्च बनाएंगे, जमीन लेंगे हमने बहुत सारे लोगों ने पैसे कठे किये, जमीन वाले को पैसे दिये और जी जैसे ही पहले दिन वहाँ पे चर्च लगाया वहाँ पर भाई साब बड़ी सारी पूली सागी मैंने का क्या वाता है बोल रहे करे ये तो डीलर ने जूट बोलकर CM की जमीन बेज दिया मुझे नेका आप इतना बड़ा पंगा ले लिया चोटे मोटे आजवी की जमीन बेज दिता डीलर ने छूट बोलकर हेरा फरी कर दिया हमारे साथ और कैप्टन साब की जमीन बेज दिया कैप्टन साब हमारे बंजाम में सब CM थे फॉर्म में उनकी करें ये उनकी जमीन है मतलब कि वो सरकारी जमीन थी मैंने का यार ये तो पंगा पढ़ गया और समय में सारा पैसा लेकर भाग गये वो और मेरे ही मेंबर मुझे छोड़ कर चले गए मेरे बारे में कुछ-कुछ बोलने लगे अनादर किया मेरा मैंने का परमिश्वर मैंने उपर की और दिखा मैंने का धन्यवाद हो परमिश्वर और उसमें पोई तरहांत्म की वाज आई करा बेटे लगा रहा है जो वो काम कर रहा है थोड़े दिन के बाद पूरी दुनिया देखेगी दुज़े इशो मसी के नाम बे मैं कर रहा हूँ चंडी गड़ की बात बता रहा हम आपको मैं उन लोगों के बता रहा हूँ कि अपनी गवाई से कि ताकि आपको सीखने को मिले कि मेरे को इसी चंडी गड़ में दुद्कारा गया इसी चंडी गड़ में मेरा अनादर किया इसी चंडी गड़ में मेरे साथ बुरी बुरी बाते कही गई मेरे बारे में कुछ कुछ का गया लेकिन मैं लंबी चोड़ी हो सकता था माथे पर भात मार कर परमिश्वर के सामने लंबी लिस्ट लेकर रोता कमरे में बैठ जाता लेकिन मैंने जाना है परमिश्वर के प्रेम को कि परमिश्वर ऐसे नहीं सुनता जो लोग अपनी लबी चोड़ी लिश्ट लेकर नहीं अपनी लबी चोड़ी लिश्ट धन्यवाद के लेकर बैट जाते हैं परमिशर तुने उस समय में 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 लिए क्या किया? किराए पर नइ हूँ ये आपके पैसे चाहित है ये पैसा लेता है लेकिन आपको बताओं, नवे चर्च ważne 12 दोबारा खड़े की है, हालेलुया मैंने एक भी किसी का करसदार नहीं हूँ, किसी का करसदार नहीं हूँ परमिश्वर है यह, मैं करहा हूँ कि मैंने किसी के सामने हाथ नहीं फिलाया मैंने परमिश्वर के सामने हाथ फिलाया और पवितरात्मा को का पवितरात्मा जो तेरे चर्च में भीजबोए उसे फटा-पटी कर देना अलेलुया उसका फटा-पट काम कर देना मेरी प्रेयर बस यही होती थी कि परमिश्वर उसका बड़ा काम कर देना लेकिन आज बहुत सारे लोग करना सोचते हैं कि परमिश्वर मेरी लाइफ में काम नहीं कर रहा मैं कराओं कि आप चिंता ना करें पवितरात्मा ने मुझे खाए कर अगर आप भीरज रखें आप भरोसा रखें तीन काम करें अपने आपको पाप करने से रोके रहें तो ये वर्ष याद रखना तुमारे लिए बड़ोतरी का साल होगा इसो मसी का नाम में तुमारे नामदराई का साल नहीं होगा ये तुमारी बड़ोतरी का साल होगा कोई कर रहें के तुझे नोकरी नहीं मिली तो चंगा नहीं हुआ तेरी नाम दराई आज लोग कर रहे होंगे लेकिन ये भाई शवानी आपके लिए पूरे साड़े तीन महिन ने भीतने के बाद मेरे लोगों के उपर से आकाल हट जाएगा मेरे लोगों के पर से शराफ हट जाएगे आपके पर से वो बिरोजगारी का शराफ हट जाएगा आप बड़ी बड़ोतरी करोगे बड़ी कंपरी के माली कोंगे माली कोंगे आप जंगाई को देखेंगे आपकी टेस्टमन ही आएगी आपकी कवाई आएगी Amin बनने वोले Hallelujah मोने योले ताड़ी बन जाने मोले आप चंगाई को लेंगे आद इश्मसी के नाम मे कि आप उचल उचल कर ले सकते हैं इस साल में अशिरबात को लेनो जेनो जेनो लेनो बेनो येनो एक चलांग लगा कर बैठ जो आज Hallelujah दूए कि हांग में अपने पॉड़ोशी को चलांग लगाकर भलोग मैरी टेस्टमें मारी आगी आज अगी आज वो अपने पॉड़ोशी को बोलो तेरी नाम दराई दूर हो गी आज हाथ मिलाकर बोल। बहुँ शक्ता हूँ मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ अपने प्रोसी से बोला हूँ तेरी नाम दराई दूर होगी आज वो मैंने चलाँग इसलिए लगवाई थोड़ा वार्म अप करना था गर्मी चाहिए थी ठंड जादा लग रही थी सारे बोला हालिलोया समाज में आ रहा है के नहीं करहा है कि आपकी लाइफ में बड़ोतरी हो रही है आपकी लाइफ में बड़ोतरी होगी आपकी टेस्टमनी बनेगी परमेश्वर ने दाउद को देखा कि दाउद करहा है कि मेरे पर कंप्लेंट करने वाला नहीं है थैंक्स करने वाला व्यक्ति है परमिश्वर ने का मैं इसको उसी शहर में उसी देश में उन्ही दुश्मनों के बीच में जो इसका आप मान करते हैं जो इसका आदर नहीं करते हैं जो उसके बच्से उसके खिलाफ हो गए थे जो दुश्मन उसके खिलाब थे करा कि उन्हीं के भीच में करा कि दुबारा लेकर गया दुबारा उसी इस्थान में लेकर गया लॉर्ड उनके दुश्मनों के सामने मेज़ बिच्छाया और करा कि दाउद वाँ बेट कर आनन से खाया मैं करा हूँ कि अगर आज आज आप जिस शहर में नुकड में गाउं में रहते हैं लोग आपको बोल रहे हैं कि तुमारा आप तक कोई काम नहीं बना आपकी टेस्टिमन नहीं आई मैं आपके लिए भुश्मानी कर रहा हूँ मेरा परमेशर इसी साल में आपके दुशवनों के सामने आपके प्रोशियों के सामने मेज बिचाएगा आपकी गवाईया बनाएगा आप उसी दुशवन के सामने बठोगे और तुम इस साल में एक बेड़ों तरीक है साल को देखोगे इस मसी के नाम में तुम बढ़ते चले जाओगे इश्मसी के नाम में तुम बढ़ते चले जाओगे इस वर्षी में इश्मसी के नाम में क्योंकि मेरा परमिश्वर बढ़ाएगा इश्मसी के नाम में बढ़ते वो नहीं है आपने डड़ू देखा ड़ड़ू ड़ड़ू देखा और फिर बजिंदर सिंग के बास बिमार पड़ गए चलो बजिंदर सिंग के बास इधर आप समझ रहे मैं क्या किया रहा हूं हाँ कि ना आज उदर एक औरत ऐसे बैठती थी सामने उसको बच्चा नहीं था और वो मेरा अपमान करके चलीगी दूसरी जिए करी मैं समाधरी से प्रेर कराती हूं उसको लाई में बोल रहा हूं मैं मुझे कल रात पवितरात्मा ने बोला उसको कह दे पर मैं तो जानता है नहीं उसको कहा रहती है वो पवित्रात्मा ने मुझे का कि मैं तेरे द्वारा उसको बच्चा दूँगा इश्वमसी के नाम में तेरी प्रांथना से मैं उसको आशीष दूँगा उसको पता ही नहीं है अभी वो इदर जा रही है डड़ू आशीष ऐसे नहीं आती आपको डड़ू बने रहना है जाओ आशीष जब तक नहीं आएगी जब तक आप अपनी आत्मा को तयार नहीं करेंगे आप अपनी आत्मा को तयार करो शातान से लड़ने के लिए उन कमजोरियों से लड़ने के लिए उस पाप से लड़ने के लिए जो आपको विचारों में हारा रहा है जो आपको ब्रोतरी नहीं होने दे रहा जो आपको बार-बार कर रहा है कि नहीं तू कुछ नहीं कर सकता परमिशर ने कहा करा लंबी चोड़ी लिस्ट होगी आपके बाप के पास आपकी माँ के पास आपकी बतनी के बास लंबी छोड़ी लिस्ट होगी लेकिन मेरे पास परमिशर ने का एक लंबी लिस्ट है कि इस साल में तुम्हारी बड़ोतरी का साल होगा आशोमसी के नाम में तुम्हारी बड़ी बड़ी कंपनियां खोलूंगा आशोमसी के नाम में बस आपको परमिश्वर के सामने इस बात को रखना है कि परमिश्वर का आत्मा ये साल मेरे लिए बड़ो तरीका साल होगा करा कि आपके आपके नाम दराई के बदले अगर आपने सहन कर लिया है आपने दुक उठा लिया है अगर आज आपने करे किसी बात के लिए दुख उठा लिया है तो परमिश्वर का आत्मा आपसे बात कर रहा है क्या बात कर रहा है करे कि आज से करे तुम्हारे लिए ये साल बड़ो तरी का साल होगा I.S. ये शाया 61 का साथ पढ़ेंगे तुम्हारी नाम धराई के बदले दुन्ना भाग मिलेगा अनादर के बदले तुम अपने भाग के कारण जय कार करोगे तुम अपने देश में दुन्ने भाग के अधिकारी होगे और सदा अनन्दीत बने रहोगे सारे बलो हालेलूया क्या लिखा है तुम नाम धराई के बदले फिर से पढ़ो फिर से पढ़ो स्क्रीन पर तुम्हारी नाम धराई के बदले दुना भाग मिलेगा अपने बड़ो सी को बलो तेरी नाम धराई के बदले दुगना भाग मिलेगा इसका मतलब डबल आशीश मिलेगी लेकिन मैं तुम्हारे लिए क्या बोल रहा हूं भॉशक्ता क्या बोल रहा है अगर तु चुप रहा अगर तु चुप रहा वरोसा रखा भीरज रखा अपने आपको रोके रखा इधर उप दर्च्छलांग बारने से पर मिश्वर करा है कि मैं तुझे तेरे अनादर के बद आप हमेशा हैपी रहेंगे अपने पड़ोसी को बोलो तू हमेशा हैपी रहेगा बोला हालेलोया बिश्वास करना है कि पवितरात्मा ने भवशक्ता को कहा करा कि तू आनंदित रहेगा एक आदमी था और उसके जीवन में जब वो प्रभू में आया तो उसका नुक्सान हो गया और उसके बाद वो मेरे पांस हाया और कहने लगा करा प्रफेट जी मेरा इतना बड़ा नुक्सान हो गया मैंने क्या हो गया करता मेरी मेरा काम भंदा सब चोपट हो गया और उसके बाद उसकी बेटी को बेटी होगी और उसकी सास ने क्या किया उसको घर से निकाल दि आशीज निया हमारी नाम ध्राही कर रहे है कि तुम इसाही हो तुम यशो मसी को जानने लगे हो तुमारा कोई नहीं है तुमे कोई आशीज नहीं मिलेगी और इसलिए उसने उनका नाम लेकर उनको निकाल दिया है चोड़ दिया है लेकिन उसने उस समय میں भरोसा रखा परमिश्वर पर और मैंने उसको कहा कि विश्मास कर धीरज रख पुईतरात्मा तेरी नाम धराई के बदले दुगनी आशीज देगा दुज़ाई शमसी के नाम में वो प्रात्रा करता रहा करता रहा नाम धराई के बदले लोग गाउं में उससे संबान नी करते थे अनाधर करते थे उसका लेकिन वो फिर भी प्रभू में बना रहा और उसने अपनी मैनत बार बार मैनती पर मैनती बना रहा और परमिश्वर ने एक दिन उसकी जिन्दी के में काम किया और उसके बाद, करा पूरे छे मिने के बाद जब मेरे पांस आया उसने का, पपा करा कि देखो करा कि मेरी तीन फेक्टरिय आज दिली पे अंदर इश्मसी के नमे गोलता है करा मेरा बच्चा नुजिल्एंट चला गया और करें कि मेरी बेटी को करें जब बेटी हुआ उसके बाद एक बेटी और हुआ लेकिन करें कि परमिश्वर ने आसीज दिया और करें कि उसी घर में आज चर्च लग रहा है उसी घर में क्योंकि और जब चर्च लगना स्टार्ट हुआ परमिश्यर ने उसके पूरे परिवार को बदल दिया और उस घर में बिटे की आशीश आई शमसी के नम में डबल आशीश मैं कराओ एक टाइम है सेहने का एक टाइम है दुख देखने का लेकिन एक टाइम है करागर आगर आपका निरादर हो रहा है अगर आप ठैंक्स करने हैं परमिश्यर का और अपने आपको रोके में ब्रोसा रख रहे है तो इसी साल में आपको डबल आशीश लेने का भी साल आएगा डबल आशीश लेने का साल आएगा कराओ डबल आशीश लेने का साल आएगे पर फोड़े हो गए और तीसरा तीसरा क्या हुआ उसके साथ उसका बिजनस खातम हो गया और जब वो परमेश्वर में बना रहा आयूब की पुस्तक 42 के 10 में लिखा, 12 में काम पर लिखा लास्ट चेप्टर में लिखा कि परमेश्वर ने उसका जो सब कुछ खो गया था उसने धन्यवाद किया, हालिलॉया आहो सकता था आयूब भी लंबी लिस्ट लेकर बैठ जाता बोलता कि मैं उसकी पत्री ने उसका इतना नाधर किया कि छोड़ कर चली गए उसे उसके रिश्टदारों ने दोस्तों ने उसका अपमान किया किस परमेश्वर को तू मानता है तेरे तो फोड़े होगे शरीर में तेरे साथ क्या बना लेकिन यहां पर लिखा जब आयूब ने अपने मित्रों के लिए प्राथना की आगे लास्ट में देख लास्ट में यहां ने आयूब के बाद के दिनों में उसके पहले के दिनों से अधिक आशीज दी और उसके चौदा हजार भेड़ बकरिया छे हजार उट हजार जोड़ी बैल और हजार गदिया हो गई उसके साथ बेटे और तीन बेटिया भी उच्पन हुई हालिलूया पहले कितने इतने भेड़ बकरिया नहीं थे चोदा हजार भेड़ बकरिया होगे याद रखना आज के टाइम में भेड़ बकरिया अगर कार है आपका पैस है मैं कराँ आज के टाइम में आपके उपर करके 14 क्रोڑい रुपे हो जाएंगे शमसी के नाम में समझे रहा है, कर्यासीद या दूसरी आसीद क्या दिया उसकी लड़की, उसका बच्चा जो मर गया था उसके बाद, उसकी लड़की जो दो लड़कियां हुई उसके जितने बच्चे उसके बाद के हुए वो पूरी यूरोप के अंदर सबसे सुन्दर और गोरे बच्चे पैदा हुए बैवल बोलती है उसकी लड़कियों से सुन्दर कोई बच्चे नहीं थे थर्ती के उपर बोला हलेलोया और तीसरा, उसकी चमडी उसकी चमडी जब उसमें फोले पड़ गए फोले फोले पड़ गए तो उसकी चमडी थोड़ी काली भी पड़ी हुई थी उसका रंग थोड़ा सा सामला भी था और क्या हुआ, जब उसकी चमडी दुबारा आई तो वो बिलकुल नोजवान वाली और रंग गोर आया परमिशोन उसके स्वास्थे को Blaise करो ब्लेस कर दिया याद रखना, मैं कराँ कर ठिय तीन आशिरवाद तीन छीजाउस ओड़ रहे are आप एक अच्च्छे स्वास्थे के लिए दोड़़ने अपने बच्चों के लिए दोड़ रहेे आप अपने बिजनस के लिए तोड़ रहे है परमिश्र कात्मा करा धन्यवाद करना सीख जाओ तुमारे लिए इस साल करा कि तुमारे बच्चे तुमारे फाइनेंस तुमारा स्वास्त है करा कि बड़ोतरी को देखेगा इश्मसी के नाम में तुम्हारे liver kidney सुरक्षित होगा heart सुरक्षित होगा ये श्रमसी के नाम में क्योंकि तुमने पवितरात्मा का आदर करना सीख लिया है करना जो आदर करते हैं याद रखना अगर आपका निरादर हो गया अगर परमिश्वर का आदर करते करते तो याद रखना परमिश्वर आपको इसी साल में आदर दिलाएगा इश्रमसी के नाम क्या आप तयार हैं उस आदर को लेने के लिए कितने डड़्डू की चाल चलेंगे आज जितने ड़्डू हैं मैं फिर कराऊं कि वो डड़्डू पना छोड़ दो सीधी चाल चलना स्टांट करो अगर आज आप चलना स्टांट कर रहे हैं मैं कराऊं तीन काम याद रखना कि परमिश्वर का धनेवाद करना नंबर दो भरोसा रखना और करा तीसरा पाप से अपने आपको रोके रखना अगर आपने रोके रखना आप रोकी नहीं सकते हैं अपने आपको गुस्स से रोके रखना जो मुँ में आरा कह रहे है जो मुँ में आरा कह रहे हैं आप समझ रहे हैं कि नहीं मैं उपास रख लू आज को लोग उपास रखते हैं तो फिस्टन की तरह है बुलिट देखिए आपने बुलिट कितने लोगों ने बुलिट चलाई है तो मुने ने उपास रख लू मेरे बाव ने मिझे दुखान पर लगा जा चल मिस्टरी बन जा इसका मैं इसको बुलिट मैं दुबारा से बांद सकता हूँ, खोल सकता हूँ मैं मिस्टरी हूँ और वो बुलिट के बारे में मैं कि जब पिस्टन उसका गरम हो जाता है तो बुलिट रूख जाती है आप समझ रहे हैं तो कहीं बार मसीरों जब प्राथना करते हैं, वो पिस्टन उनका गरा हो जाता है, आप प्राथना कर गया है अभी, हालिलुया, आसी, इसलिए परमेशर ने कहीं बार उसको बुलेंट में कूलेंट डालने के लिए दिया होता है, इसलिए परमेशर ने आपको प्राथना के ब बाइबल भी दिये कि उसमें पढ़ लो जादा कुरोध करने वाले कहा जाएंगे तो यह बाइबल पढ़ना भी जरूरी है आप समझ रहें कि नहीं आप बाइबल पढ़ते हैं तो इसका मतलब जब आप बचन को सुनते हैं तो परमिश्वर आपके अंदर कूलंट का काम कर रहा जिश्वर मसी करें कर आपको कूलंट थंडा कर रहा है अपने बचन को बढ़ते हैं कूल डाउन थोड़ा से कूल डाउन गरम रहते हैं 24 घंटे स्टें गन रहती है बस इनको अगर चाहे नहीं मिली इनको खड़ा कर दिया कहीं पर कहीं लंबी तिर गैस की जंसी में लाइन में खड़े हो गए बस में खड़ा होना पड़ गया बाहिसाव इनकी सारी मसीयत निकल जाएगी बाहर निकल जाएगी निकी मसीयत परमिश्वर का आत्मा कर रहा है शेवा किया, मैनत किया, सब कुछ किया, लेकिन जलन के कारण भाई साथ फूख दिया इंजन, जनेर्टर चला दिया, लेकिन क्या हुआ? कुछ नी होगा, मैं कह रहा हूं लोगों को, उन यूट्यूफर को भी कह रहा हूं चड़ाते, तिराते ठख जाओगे ऩैसमी बनेगी इतना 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 फेमस करेगा परमेश्वर मैं जानता हूँ उस परमेश्वर को उच्छे से जिसकी मैं सेवा करता हूँ मैं उसको जानता हूँ उच्छे से वो इमांदार परमेश्वर है मैंने मेरी दस साल की सेवकाई में मैं जानता हूँ अच्छे से परमिश्वर को अगर आपने इतना सा सहा है उसके लिए वो बहान परमिश्वर है वो आपको इतना सब कुछ देने वाला दुगनी आशीश देने वाला वो करा है के तरे अनादर के बदले करा मैं तुझे दुगना सुक्र दिलाऊंगा दुगनी आशीश को दिलाऊंगा याद रखना वो आशीश के दिन पूरे साड़े तिन मीने बीतने के बाद आपके शुरू होने वाले इश्वर से जितने आमीन बोल रहे हैं अजाद हो जाब आज उत्पत्ती की किताम में उन्चास के 25 में 26 में हम देखेंगे फटा फट जल्दी से हाँ हाँ देखो क्या लिखा ये तेरे पिता के उस इश्वर का काम है जो तेरी साहता करेगा उस सर्शक्ती मान का जो तुझे उपर से अकाश में की आशी से और नीचे से गैरे जल की आशी से और सक्नो सुनो देखो लिखा वो पिता के उपर से बैवल बोलती है पिता के उपर से बच्चों पर आशीरवाद आते है बैवल बोलती है देखो अबराम के पास अबराम ने अपने बच्चे बेटे عساق को आशिरवाद दिया क्या आशिरवाद दिया था कि तरह गदें, भेड, बक्रियां बढ़ जाएं उसको आशिरवाद मिला क्योंकि जो अबराम के पास था उसने उसको आशिरवाद दिया इसाग को और इसाग को आशिरवाद मिला इसाक ने आशिरवाद दिया अपने बेटे याकूब को के याकूब तुझे गदे भेड बकरियां तरी जमीने बढ़ जाएं और वो बढ़ गया याद रखना बेटा पिता से आशिरवाद पाता है समझ रहे होंगे नहीं और कलिसिया करा के विश्वासी अपने आत्मिक पिता से आशिरवाद पा रही है आज मैं करा हूँ स्पिर्चल फादर होने के ना थे आपकी भेड बकरियां बढ़ जाएं आपके जमीन जाजाद बढ़ जाएं आपकी कंपनियां बढ़ जाएं आपकी हर एक आशिच बढ़े आपके किड़नियां आपके लीवर आपके हर्स वास्थे नॉर्मल हो जाएं श्मसी के नाम में आप जो मांग रहें मिल जाएं इस वर्ष में अबराम के पास करा के ये आशिरवाद थे आशिरवाद थे अबराम के पास बोला हालिलूया हम क्यों दें हो सकता है वो भी ऐसे कह रही है आज जठानी बोलती है दरानी को क्यों दे से सुर हमें क्यों नहीं देता दू अपने पती को भड़काती है बोलती है अपने भाई से वह वाली जमीन देले वो जमीन अच्छी है भड़काती है लेकिन सारा ने अबराम का साथ दिया और उसके बाद अबराम ने जमीन दे दिया अपने भतीजे को और उसके बाद सारा ने अंदर कमरे में जाके का आपने तो उबजाओ भूमी वाली जमीन दे दिया उसको लेकिन सारा ने क्या का अच्छाओ भून वाली जमीन अच्छी जमीन क्यों देती इसको वाली जमीन देते लेकिन उसी समय अबराम ने इसको धीरे से का जमीन में नहीं तेरे अबराम के अंदर बरकत है बरकत जमीन में नहीं बरकत अबराम के अंदर है आज आप लड़ रहे हैं आपस में आप कहरे हैं कि ये दुकान बड़ी थी तुने भाई को दे दिया ये फैक्टरी बड़ी थी अरे मसी लोगों याद रखना करा दुकान में बरकत नहीं है दुकान वाले के अंदर बरकत है इस मसी के नम बेड़ आपको लड़ना नहीं है आप मसीयत का दाना पानी नहीं जानते वो उपर से आता उसका दाना पानी हालेलुया नीचे से नहीं आता करें कि यहां पर अबराम ने का अबराम ने का मेरे अंदर बरकत है मेरे अंदर जमीन में बरकत नहीं मेरे भाई को जमिन दे, मेरे पतीजे को जमिन दे दे, रिष्तरक को जमिन दे दिया अच्छा भूमी छीन लिया उसकी बंज़र भूमी दे दिया उसन क dije ठीक है, लेकिन बंज़र भूमी पर गया जावर पर पैया रखा, शुर्जए को नजब लगी और राजा आया और राजा कहने लगा, लूट दिया उसका कुवा, कबजा कर लिया उसके कुवें पर, और शी समय, सारा कहने लगी, कहने लगी अबराहम, तु बोलता क्यों नहीं है, ये कुवा हमारा है, तु बोलता क्यों नहीं है, कुवा हमारा है, और शी समय, अबराहम न नहीं बरकत अबरहłem के अंदर हैं आज करना हैं कि मैं शती जमीन ले ले जाइदा ले, मैं करा हूं कि मैंने एक चर्फ मेरे को किसी ने जमीन दान दिया था काफी साल पहले और मैं उसमें चर्फ लगाता था लेकिन उस फैमिली ने मेरे से जमीन वापस ले लिया लोगों ने मुझे कहा का तही क्या कर रहा तू? मैंने का बरकत जमीन में नहीं है मैंने का बरकत मेरे अंदर है हालिलुया जहां मैं जाँगा वहां चर्च बन जाएगा जहां मैं जाँगा आज फ्यांसे लगो के बरकत मेरे अंदर है बरकत मेरे अंदर है बरकत करा किसी घड़ी में नहीं, पैसे में नहीं, बैंक में नहीं करा बरकत आपके अंदर है आप जहाँ जाएंगे वहाँ बड़ी कंपनी खोलेंगे आप जहाँ जाएंगे एक बड़ा घर बनाएंगे आप जहाँ जाएंगे करा लिला लेंगे पुरी दुनिया को इशमसी के नाम में क्योंकि बरकत आपके अंदर है अगर आपके अंदर ये तीन काम है धन्यवाद करने वाले ब्रोसा रखने वाले पर मिशर पर अपने आपको रोके रखने वाले है पाप से तो याद रखना बरकत आपके अंदर आ रही है जी शमसी के नम में बरकत आपके अंदर ट्रांशोर हो रही है शुमसी के नाम में बरकत आगी अबराहम के अंदर अबराहम बरकत को ढूण रहा है लोग बंजर भूमी को नहीं हो जाओ भूमी को ढूण रहे फैक्टरी को ढूण रहे हैं लेकिन अबराहम ने कहा मेरे उपर बरकत है, हालिलुया आज बहुत सारे लोग, अस्टेलिया, अमेरिका इंग्लेंड, न्यूजिलेंड भाग रहे हैं और जब बम गिरेंगे, ठुम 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 बम, बढ़ा, बढ़ा मैं कहा रहा हूँ जाओ अमेरिका इंग्लेंड में भी आज बरकत अमेरिका इंग्लेंड, अस्टेलिया न्यूजिलेंड में नहीं है आज बरकत आपके अंदर है आप अमेरिका जाओगे आप तो भी बसोगे, आप अस्टेलिया जाओगे तो भी सुरक्षित रहोगे अगर आप ये सोच कर जाओगे बरकत मेरे अंदर है अगर आप जा रहे हो अमेरिका के अंदर बरकत है नाउमी वहाँ से गई और करा दूसरे देश में मौाब देश के अंदर इसराइल को छोड़ कर और जाते ही प्यार रखा उसका पती उसके बच्चे मर गई और उसने जान लिया कि मैं तो रोटियों के घर को छोड़ कर आई थी यरू शरीम का मतलब है रोटियों का घर दया का घर बरकत के घर को छोड़ कर मौाब देश में चली गई और जैसे ही गई प्यार रखा उसके बच्चे मर गया, उसका पती मर गया, उसने का रहे ये क्या, रहे है, रोने लगी है, और कहने लगी है, मैं तो मारा, मारा देश में आ गई हूँ, ऐसा लग रहा है, मुझे मारे वे देश में आ गई हूँ, मेरे तो सब कुछ मर गया है, करी मैं तो खुदा के घर को छो कोट में का फैसला ले रहे हैं पर्मेशर के पीछे चलने का फैसला ले रहे हैं जो बतक गएं जो क्रोध में गुस्ट वे लालच में एंकार में उन्च है यह भू देगा AOB copyright करना शुरू कर दिया है आज उनके लिए मेरा पवित्रा आत्मा लोटेगा उने परकते ने val. CL air-B चाही को देखोगे यश्व मसी के नाम में क्योंकि मेरा परमिश्वर उनके साथ खड़ा होता है जो धन्यवाद करना सीखते हैं जो आदर पाना नहीं अपमान सेहना सीख रेते हैं अगर आपका अपमान हुआ है अगर आपके बारे में किसे आपने सैलिया है येश्व ने कुरूस पर सब कुस सैलिया और उसके बाद परमिश्वर ने उसके जीवन में बड़ी बड़ोरतरी किया अगर आज आप चाहते हैं कि परमिश्वर आपको आशीच दे कितने लोग चाहते हैं कि आशीरवाद दे आज इस company में जिस company में आपको बदनाम किया गया जिस थान पर से आपको निकाल दिया गया जिस factory से नोकरी से आपको निकाल दिया गया जिस घर से आपको निकाल दिया गया मैं करा हूँ आप उसी स्थान पर आनन्द करते वे वापिस लोटेंगे इश्मसी के नमे आप अपने दुश्मनों के भीच में करा अप परमेश्वर आपकी मेज बिचाएगा करा कि आप आनन्द के साथ खाएंगे इश्मसी के नमे आनन्द के साथ खाएंगे हलो हसते वे खाएंगे इसामेट आपको विश्वास करना है कि आप तैयार है परमिश्वर की महिमा करने के लिए आप तैयार है उसानादर को सेहने के लिए अगर हो गये तो आपको चिंता नहीं करना पुईत्रात्मा करा है कि मैं तुम्हें दुगनी आशीष दिराऊंगा एक व्यक्ति के पर दुगनी आशीष जब तक नहीं आती जब तक करा है कि वो व्यक्ति अनादर को सेना सीखने लेता अगर आज आपकी नाम धराई हो रही है लोग कह रहे हैं कि तुरी गवाई नहीं बनी मैं करा हूँ अगर पहले दिन परमिशर गवाई बना दे तो उसका क्या फाइदा अगर आज आपकी नाम धराई हो रही है परमिशर कह रहा है कि डबल दुगनी गवाईयां ट्रांसफर हो रही है शमसी के नाम में बिश्वास करने वालों के लिए होगा ये अपने हाथों को उठाओ और बिश्वास करो आज बोलो कि मैं आज अपने आपे से बाहर नहीं जाओंगा फिर से पढ़ो 49-26 पढ़ेंगे उत्पत्ती की किताब जैनसिस तेरे पिता के आशिरवाद मेरे पित्रों के आशिरवादों से अधिक बढ़ गए है सुनो सुनो लास्ट लाइन पढ़ेंगे जो अपने भाईयों से अलग किया गया था उसी के सिर पर मुकुट पर फूल लगेंगे फलेंगे सुनो क्या लिखा जो अपने भाईयों से अलग किया गया था अब ध्यान से सुनना अबराम के उपर आशिरवाद था एक लास्ट लाइन सुनना ध्यान से अबराम के उपर क्या था आशिरवाद था भेड बकरियां जमीन जायदाद उसने इसाग को दे दिया इसाग के उपर क्या था जमीन जाइदाद भेड़ बगरियां उसके पर संसारी एक आशिरवाद थे और उसने अपने बच्चे याकूब को दे दिया लेकिन याकूब जब ये आशिरवाद लेकर जा रहा था रस्ते में उसे एक एंजल मिलता है और उसके साथ करा मल्यूत करता है प्राथना करता है और प्राथना करने के बाद उसने एंजल ने पूछा बोलता है तेरे पास तो सब कुछ है करा घर गाड़ी बंगला जमीन जाइदाद तुझे क्या चाहिए कहता है मुझे आज सुर्गी आशीष दे दे आज इस मसी के नाम में अब याकूब एक केवल ऐसा व्यक्ति है करा जिसके पास सुर्गी और प्रिथ्वी की आशिरवाद है और उसने अपने बेटे यूसुफ को नहीं अकेले यूसुफ को नहीं उसने पूरे बच्चों को दिया था कोई माँ ऐसी नहीं है जो एक बच्चे को आशिरवाद दे सब को ना दे उसने सब को आशिरवाद दिया उसने कहा करा कि जो अपने आपको भाईयों से अलग करे करा कि उसी के सिर पर मुकट पर फूलें और फलेंगे उसने आशिरवाद दिया मतलब उसने भविशे मानी किया कि जो लड़का अपने भाईयों से अलग हो जाएगा करा कि उसके सिर पर मुकट लगेंगे आशीश में इसका मतलब क्या था कि युसुफ के लाइफ में परमेश्वर ने ये चमतकार किया युसुफ के उपर ही आशिरवाद कैसे लग गया क्योंकि युसुफ एक मेंती लड़का था युसुफ जो है वो परमेश्वर का भै मानने वाला था युसुफ उसी समय करा जब युसुफ के साथ करा कि बहुत अनादर हुआ युसुफ की बहुत नाम दराई हुई युसुफ के भाईयों ने करा उसको खड़े में डाल दिया हो सकता था वो लंबी लिस्ट लेकर बैठ जाता खड़े में से बार आने के बाद लेकिन उसने करा परमेश्वर का धन्यवाद किया उसके बाद करा कि वो पोती बर के खेत में गया उसको सुरो का खाना खाना पड़ा बिमारी में जाना पड़ा लेकिन वो सैता रहा परमेश्वर का धन्यवाद करता रहा उसके बाद उसको जेल में डाल दिया गया और जब वो जेल में गया तो उसी समय वहाँ पर भी वो लंबी लिस्ट लेकर बैट सकता था वो कह सकता था मते पर हाथ मार कर के परमिश्वर करा जब से पैदा हूँ तब से दुखी दुख देख रहा हूँ जब से मसी में आया हूँ करा नाम दलाई पर नाम दलाई नाम दलाई एक भी गवाई नी बन रही है करा है के सुरो का खाना खाना पड़ा ने मौत के मुँ में से करा है कर खटे में रहा लेकिन उसने परमश्र का धनवाद किया उसने एक लंबी लिस्ट वो नी बनाई कंप्लेंट की लिस्ट नी बनाई उसने चुनाओ किया परमेश्वर का धन्यवाद करने के लिए उसने का परमेश्वर तुने मुझे खड़े में से छड़ाया परमेश्वर तुने मुझे सुरुक का खाने खाने से भी परमेश्वर मेरे स्वास्थे को बचा कर रखा करा कि परमेश्वर इस औरत ने मेरे बर ब्रात करका अंत्साम लगाया मैं तेरा धन्यवाद करता हूं परमेश्वर करा तुन्हें मझे जेल में रखा मैं तेरा धन्यवाद करता हूं और एक दिन करा कि मैं देखूंगा इस नाम ध्राई के बदले तो मुझे दुगनी आशीरवाद देगा इश्रमसी के नाम में परमेश्वर ने उसको उसी राद करा अगली राद करा उसको छुड़ा लिया और उसी समय उसको राजा के महल में ले कर गया और उसको देश का परधान मंतरी बनाया क्यों बनाया क्योंकि उसके अंदर अनादर को सेहन करने की शक्ती थी उसको करा कि वो कंप्लेंट करने वाला नी था वो थैंक्स करने वाला व्यक्ती था करा कि अनादर के बदले उसको दुगना सुक मिला परमिश्वर ने कहा करा कि ये समझ रो करा भाईयों से अलग हो जाएगा जो संसारिकता से अलग हो जाएगा छूट बोलना, गाली देना, शराप पिना, निंदा करना, चुगली करना, व्याभी चार करना करा इन चीजों से जो अलग हो जाएगा परमिशर ने का उसके सिर पर फूल लगेंगे इस वमसी के नाम में उसके सिर पर मुट आएगा इस वमसी का करा उसके सिर पर करा कि वो असके कंदो पर करा आप अपने परिवार के अंदर सबसे जढ़ा rich person होंगे दुगणी आशीज के वारिस होंगे तुगनी इसिस के वारिस होँगे कौन होगा तुगनी इसिस का वारिस करा वो जो करा अपने आपको अलग करके रखेगा इस साल में 2.024 में नाम ध्राई हो ओरी है मैं करा privileged 23 में आपने सब कुछ खो दिया हो लेकिन अगर आपने फैंसला ले लिया है कि परमेश्वर मैं इस साल करा के तैयारी करूँगा जो बात तुझे अच्छीन रगती मैं उससे अलग हो जाऊँगा जो ची तुझे पसंद नहींगे मैं उससे अलग हो जाऊँगा परमेश्वर जैसा तुझेगा मैं वैसा करूँगा पवितनात्मा करा कि अगला साल नहीं यही साल तेरे लिए ब्रोतरी का साल होगा इश्मसी के नाम में तेरे कंदो पर फैक्टरी का साल लगने का साल होगा तेरे कंदो पर गॉर्मेंट चोब लगने का साल होगा तू अपने घराने पर करा तू होगा अकेला वो लड़का जो अपने परिवार को कर्चे से छुड़ाएगा इतिहास रचाएगा इशमसी के नाम में आपके कंदों पर परमिश्वर लगाने वाला वो इशमसी के नाम में परमेश्वर ने यूसुफ को क्यों चुना लोगों को नहीं पता क्योंकि यूसुफ ने अपनी जिंदगी में अपने भाईयों का अपमान नी किया यूसुफ ने कभी मूँ नी खोला उसके भाई आलसी थे यूसुफ जब भेडबकरियां लेकर जाता था उसके भाईयों धूप में काम नी करते थे यूसुफ को दे दिया करते थे और जब एक भेडबकरि गुम हो जाया करती थी पशु गुम हो जाते थे तो अपने बाप के सामने नाम किसका लगता था यूसुफ को लगता था और यूसुफ सेहलिया करता था बोलता है पापा हाँ मेरी गलती है तो उसके भाईू उसके साथ करा है कि ठटा करते थे मजा Oliver करते थे लेकिन वो सारी बातों को सहे लेता था वो उस बच्चमन से नामदराई को सहताया वो बच्चमन से परमिशर का धनयवाद करताया मैं करा हborg कि अगर आज करा कि आपने समझे, करा कि लेकिन उसने घुटने टेक कर प्राथना किया, दाउद जब समस्या में था, तो उसने लंबी चोड़ी लिस्ट कंप्लेंट की नहीं दी, उसने घुटने टेक कर धन्यवाद करना शुरू किया, प्राथना करना शुरू किया, आयूब जब बिमार आप नाम दराईए, कोई काम नी बना मैं करा हूँ, आज ये फैंसला लेना है परमिश्वर मैं तयार हो घुड़ने टेकने के लिए मैं तयार हो धन्यवाद करने के लिए आईए हम अपने हाथों को उठाएं मैं करा हूँ कि परमिश्वर जानता है आपने जो दूब उठाया है परमिश्वर जानता है किन लोगोंने आपकी नाम पराय की है आप अपने भाई बंदों से ज़्यादा अमीर होँगे आप अपने हर आशीश को देखें तुम परमेश्वर के दर्शन को डबल देखोगे हर जगे पर बिडोतरी का साल देखोगे तुम्हारे कंदों पर परमेश्वर वो आशीश देगा परमेश्वर ने पत्रस को चुना कहा तेरे कंदों पर तेरे उपर करा तू चटान तेरे पर मैं क्रिस्या बनाऊंगा परमिश्वर को विश्वास है आप अगर फुलाद जैसा हिर्दा रखते हैं अगर आपको कोई कुछ कैब भी देता है तो फुलाद जैसा हिर्दा रखना है हलिलुया मैं ऐसे यूट्यूबर को बोल रहा हूँ फुलाद जैसा हिर्दा है मेरा और बुराईकर मेरी चटान हूँ मैं चटान मेरी गवाणियां सुनेगा तो इश्मसी का नाम में ठक जाएगा मजबूरी हो जाएगी पैसा कमाने के लिए तरको के प्रभवड़ जिंदर ने ये कर दिखा दिया वो कर के दिखा दिया क्योंकि मुझे प्रभु निका में दोजार चोवी समें तुझे बढ़ाता चला जाओंगा बढ़ाता चला जाओंगा ये परमेश्वर है मैं करा हूँ उन लोगों को करा के आप अपने अच्छाथी पर हाथ मार कर खाओ के मैं हूँ वो ब्रक्ती जो परमेश्वर के लिए कुछ करके दिखाऊंगा पवितरात्मा करा है ये वर्ष आपकी बढ़ोतरी का वर्ष होगा अंधी आएंगे तुपान आएंगे प्रावलमस आएंगी तुमारे लिए आशीश के दिन आएंगे लिख लो अपने डैरी पर अपने घर जाकर अपने शीशे पर लिख लेना जाकर कि ये वर्ष मेरे लिए बढ़ोतरी का वर्ष होगा कितन लोग लिखेंगे घर जाकर लिखेंगे मैं क्यों आएंगे पर लिखाता हूँ क्योंकि जातर हम आएंगे देखते हैं ऐसे कम से कम याद तो रहेगा जब आप आएंगे देखते हैं लोग बुरुश करते हैं शीशे में देखके करते हैं चाही पिते हैं आज कल ओड़ते हैं सिषे में देखे पैती है हाँ को सिक्रेट पैती है तो वो भी सिषे में देखे पैती है ऐसे मैं उनलोगों के लिए बोल रहा हulty हूं सिषा बहुत अच्छा लगता आपको लेकिन आज मेरे खेने से मसी लोगों शिशे के सामने चिपका लेना कि प्रॉफिट बजिंदर ने खाए यशाया ने खाए जकरिया ने खाए यहवा ने खाए येशु ने खाए करा अनादर के बदले दुग ना सम्मान दूँगा तुमारे नाम दुराई के बदले करा दुगनी बडोतरी दूँगा अगर आप अपने आपको पाप से रोके रहे परोसा रखा और दिरज रखा कर रहक हैिस साल करा दूगनिया शीशा hanno परमिश्वर मैं तयार हूँ आज़ परमिश्वर मुझे तयार कर आज़ उन बातों के लिए पोईटरातम हची आज तयार कर मैं लगोना चाहता हूं संसारिक्ता से मैं लगोना चाहता हूं हर व्यक्ति से जो मुझे पाप की और कसीट रहा है मैं हर रिष्टे से उस बुरे सभाव से, बुरी हैबिट से जो नशे की और मुझे ले जा रही है जो गुसे की और मुझे ले जा रही है मैं परमेश्वर उस पाप को छोड़ना चाता हूँ मेरी हेल्प कीजिए परमेश्वर हेल्प कीजिए क्योंकि मैं और नामदराई नहीं सेन कर सकता मैं और दुख नहीं उठा सकता मैं ठख गया हूँ परमेश्वर मेरे सेवकाई पर आशीज दे मेरे चीवन पर आशी थे मेरे बिजनस पर आशी थे परमेश्वर मैं रोज ताने खाते खाते ठाक गया हूँ परमेश्वर अपने घर में अपने सुस्राल में अपनी माईके में परमेश्वर मुझे उला थे आज मुझे उला थे उनके मुबंद कर परमेश्वर जो मेरा मजाग उड़ाते हैं पोईतरातमाजी आज मैं विंती करता हूं तुझे पिता इसी साल में परमेश्वर अपनी सामर्थ को उतार दे आजी शमसी के नमे आशिरवाद में बदल दे परमेश्वर तो याकूब को आशिरवाद देने वाला परमेश्वर है सुर्ग और पृत्वी का आशिरवाद तुने उसको दिया जो सारे आशिरवाद जो तयार हैं परमेश्वर इन्हें दे दे आजी शमसी के नमे इन्हें आनादर के बदले दुगना सूख देया अजी परमेश्वर इन्हें सच में पोईतरा अत्मादी आज जो धन्यवाद कर रहे हैं परमेश्वर आज जो डिस्ट्रॉइं कर दिया है शेतान ने इनका जो जला दिया है ख़तम कर दिया तो मोई फिर से परमेश्वर रिस्ट्वर कर देया रिस्टॉर रिस्टॉर रिस्ट्रॉर होने पाए रिस्टॉर होने पाए है आप के लिए वह इचावल यह रिस्टॉर हो जाए आपका बैंग POLRIक्ति एचवतल ओंहें आपकी Dublin वहाँ रिस्टोर को जाए खिणी तुमारा रोसली भाए आपको लीवर तुमारा चंदा हो जाए रिस्टोर को जाए रिस्टोर को जाए इसलाओ उप्पिजल्स फिर रिस्टोर हो जा रचाए गना ओजाए आपका पेंख बैलश फिर से पार जाए पार जाए उचाए पार जाए जिस देगा आप मान मिले शाब मिले सब्मान मिले सब्मान मिले इसी गरो आजिये शुग नमे इसी किरो आज यह दोगा तक रसी करोच यह शुआ अटमा यह शुआ अटमा हमारे बीच में तु इने मुचे यह शुआ रिकिया तु यहां पर मेंश्व तु मेरा परमेश्वbr मैं तूट गया हूं परमेश्वर तेरे लोगों के साफ जो तूटे हैं लोग ऑपरमेश्वरण इन्हे फिर से उठादे जिन्की नाम थुराही हूई है परमेश्वरण मेरे आज़ों इनके लिए पहरे हैं परमेश्वराज इन्हें तुगना दर दिया परमेश्वराज तुगना सुक दिया परमेश्वराज ये सु तेरे सिमा मैं सु रख्शित नहीं एं खुदा मैंने ज़ा लिया ये सु तेरे सिमा मैं सु रख्शित नहीं एं खुदा तुगी ने मुझे प्यार किया तुगी ने मेरा उधार किया हाँ परमेश्वर छूले आज मेरे लोगों को मेरी रोने मेरे चिलाने को सुले आज परमेश्वर मेरे किरगड़ने को सुने आच तेरह काश खापने लगे आच तेरह स्वार खिल जाए अच तेरह द LAUGHत्वावित्रा आए आहें नोगों के लिए रो रहा है परमिश्वर आच तो मेरे लोगों को छूले आच इन्ने फिर से भर दे आच जुनोंने इनके फिर से काम रिस्टॉर हो जाए इनके खते बरे पुरे हो जाए इनकी आशीशे बना है आज इनके काम फिर से बनने लगे जिनके गर में आशीशे नहीं है वो आशीशे आने पाए आज रिस्टॉर हो जाए ब्लेसिंग आने पाए चुले है पोई ट्रादमे लो को आदिसमा सिकना में अपनी हाँ जूरी से मुझी को जिला दे ऐ रुगे पाकी खुदा अपनी हाँ जूरी से मुझी को जिला दे ऐ रुगे पाकी खुदा पाकी दिमानी दि मुझी को बना दे ए रूगे पाकी खुदा ए रूगे पाकी खुदा रूआ सब कहें सब कहें रूआ वो छुएगा वो आ रहा है हमारे बीच में है वो यहाँ है वो हमारे बीच में है वो छुड़ा है अपनी हादूरी में मुझी को बना दे तुह आज विश्वास से का रहे है रिस्टोर हो जाओगे आप अपने हादों को उठाओ आज परमेश्वर के सामने रो आज कि रड़ाओ आज वो तुम्हे रिस्टोर करेगा वो इस साल में तुम्हे बढाएगा तुम्हेरी आशी चुको खालेगा वो परमेश्वर है वो जो तुम मांग रहे हो वो देगा अज मेरा रोना मेरा चितना सुनेगा मेरा परमेश्वर है रूगे पाके खुदा रूगे पाके खुदा रूगे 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 रू यह पुश्यक्ता की ओर से आशिरवाद है आपके पर के तुम इस साल में तुगने सुकों पाओगे जहां तुम खराब कर दियेगे डिस्ट्रोइ कर दियेगे तुमारा फितने फिर से घरा होगा शमसी के लाव में यह पुश्यवादिये रसीव करो आज जो घर तबाओगे फिर से बनेगा का कनेश है शांती आएगी आप फिर से अपनी हडियों में नई ताकत देखेंगे आज जो और थे बांध है बांध है बच्चा दरेगी आज रूआ आज अपनी हजूरी में मुची को तीला दे घर बच्चा दे पवितरात माँ छू़ड़ ऑज भांध है बच्चा दूआ अपनी हजूरी में पथिको तीला दे जो प्रच्राप्र हो जो कोई वीमारे चंग और बोच इसकी किट्निया खराब जंगी हो जाए वहाच, अंते तेखने लेजेज, गुंगे बोले लेज, पेरे सुनने लेज, किल्दिया चाए, नसोलिया चाए, कमर का दर चाए, खुटने आसादो जाओ चाती का धर चाए आखों काला मोधिया चाए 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 करदे के बंदर ढूट चाए फ्लैक मैजिक चाए आसादो जाए